कैसे हैं आप सब? तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ डेली यूज़ के सेंटेंसेस। तो डेली यूज़ के सेंटेंसेस को याद रखने के लिए हमें डेली यूज़ में ही बोलना चाहिए, क्योंकि आप देखिए इंग्लिश का आपको पता है। अब जैसे एक सेंटेंस लेते हैं, how to do this. This का हमें पता है कि यह होता है, दिस का हमें पता है कि यह होता है, डू होता है करना, ठीक है। तो इंग्लिश को जब हम इंग्लिश में याद रखेंगे तो आपको जल्दी याद रहेगा। अब मैं इस सेंटेंस को सिर्फ इतना याद रख लेती हूँ, यह कैसे करना है। हिंदी को मैं हिंदी में ही याद रखती हूँ, क्योंकि मैंने हिंदी को ही पढ़ा है, शुरू से मैंने हिंदी को ही पढ़ा है और मैं हिंदी ही प्रेफर करती हूँ और मैं हिंदी ही बोलती हूँ। तो बच्चे को आप जैसे सिखाएंगे, बच्चे को हिंदी बोलेंगे तो उसे हिंदी याद रहेगी। अगर बच्चे को आप बोलेंगे कि वो चेयर है, ये पेन है, ये कंप्यूटर है, या ये पिक्चर है, इमेज है, फ़ोटो ना बोल करके इमेज बोलेंगे, कुछ और सेंटेंस होते हैं, जैसे कि जैसे कि डॉग है तो डॉग होता है कुत्ता, ठीक है। तो बच्चे को हम बोलेंगे दिन भर में dog dog doggy doggy doggy, तो बच्चे को याद रह जाएगा। बच्चे को कुत्ता याद नहीं रहेगा, डॉगी याद रहेगा, ठीक है। तो हम जो भी सेंटेंस हम बोलते हैं तो उसको इंग्लिश में ही याद रखना चाहिए। हिंदी को हिंदी में याद रखते हैं, इंग्लिश में तो हिंदी को इंग्लिश में तो याद नहीं रखते, ठीक है। तो हम इंग्लिश को इंग्लिश में ही याद रखना चाहिए और हम डेली बोलना चाहिए। हिंदी को हम डेली बोलते हैं तो हमें हिंदी याद रह जाती है क्योंकि हम उसे डेली बोलते हैं। इंग्लिश को तो हम डेली बोलते ही नहीं हैं, ठीक है। तो how to do this, English को सबसे बेटर तरीका यही होता है और होता है स्टोरीज़। स्टोरीज़ को आप पढ़िए और जो ग्रामर पोर्शन सेंटेंसेस आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, कोई ज़्यादा सेंटेंस मतलब रूल्स याद रखने की ज़रूरत नहीं है। अब हिंदी में आप याद रखते हैं कि आ, मैं अब पास्ट की बात कर रहा हूँ, या आप सिर्फ बताते हैं, सिर्फ बताते चले जाते हैं, आपको ये दूसरा सामने वाला अपने आप ही समझ जाता है कि इस समय पास्ट की बात हो रही है। आप कहेंगे उसे कि मैं वहाँ गया था, सामने वाला समझ जाएगा कि वो पास्ट में गया था, वो बीत चुका है, ठीक है। तो सामने वाला भी समझ गया उस चीज़ को। आपको भी पता है कि आप पहले गए थे। क्या आप ये याद रखते हैं कि मैं पास्ट की बात अब बता रहा हूँ? सिर्फ आपको पता होता है। आप बोलते हैं, बात करते हुए हम उस चीज़ को याद नहीं रखते कि हमने क्या लगाया और क्या नहीं लगाया। सिर्फ उसको हमें पता है कि हमने राइट बोला है उस चीज़ को कि मैं वहाँ गया था। अब आप क्या उसे ये भी बताएंगे मैं आपको भूतकाल की बात बता रहा हूँ? नहीं, सामने वाला खुद समझ गया है कि आप भूतकाल के अपने पास्ट की बात बता रहे हैं कि मैं वहाँ गया था।
ठीक है, मैं ये काम कर रहा हूँ, मैं अब ये काम कर रहा हूँ, तो आपको भी पता है कि अब ये काम हो रहा है, तो आप उस समय उन रूल्स को याद नहीं रखते हैं हिंदी में, तो आपको इंग्लिश को भी इंग्लिश में ही याद रखना चाहिए। ठीक है, तो बहुत ही जल्दी आपको आसानी से याद होने लगेंगे। How to do this Hindi में आपको ज़्यादा रूल्स समझने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको थोड़ी सी वोकेबलरी और थोड़ा सा ग्रामर पोर्शन समझने की ज़रूरत है कि कैसे इसका बेटर तरीका यही होता है कि आप इंग्लिश सॉन्ग जो होते हैं उनको देखिए, आपको कुछ ना कुछ तो माइंड में आएगा, वोकेबलरी तो याद रहेगी, आप कुछ वर्ड वहाँ से पकड़ कर लाएंगे जिसको आप डेली यूज़ में बोलेंगे, दिन भर में बोलते रहेंगे, तो आपको वोकेबलरी जल्दी याद रहेगी। तो जल्दी जल्दी सेंटेंसेस देख लेते हैं। How to do this, vocabulary याद करनी बहुत ज़रूरी होती है। यह कैसे करना है, ठीक है, यह कैसे करना है। Can you do this, क्या तुम यह कर सकते हो। अब कैन होता है सकते, कैन क्या होता है सकते। Can you do this, क्या तुम यह कर सकते हो। तो सकते होता है, सकता जहाँ लगता है, ये बहुत ही आसान होता है कैन का यूज़ करना। तबीयत थोड़ी डाउन है मेरी। Can you do this, can you do this, क्या तुम यह जितने भी आप काम कर सकते हैं तो उनको बताइए ना कि मैं भाग सकता हूँ, मैं दौड़ सकता हूँ, I can run, I can write, I can read, I can listen, मैं सुन सकता हूँ, मैं बोल सकता हूँ, I can speak. कितना ईजी है कैन का यूज़ करना। Can you do this, क्या तुम यह कर सकते हो। अब हम किसी से पूछ रहे हैं can you do this. Can he go there, क्या वह वहाँ जा सकता है। Can he go there, कि वह वहाँ जा सकता है। विल होता है गा गे गी, जहाँ लगाते हैं I will try to do so, मैं ऐसा करने की कोशिश करूँगा। टू होता है हिंदी में, इसका मतलब होता है से या के लिए, मैं ऐसा करने के लिए कोशिश करूँगा, ऐसा तो नहीं बोलेंगे। हिंदी थोड़ी अलग हो रहती है और इंग्लिश का मैटर थोड़ा अलग रहता है। I will try, अगर आप इतना बोलना चाहते हैं कि मैं ट्राई करूँगा, I will try, तो हिंदी में देखिए हम ऐसा नहीं बोलेंगे, सेंटेंस इस तरह से बोलेंगे, मैं ऐसा करने की कोशिश करूँगा, ऐसा तो नहीं बोलेंगे मैं ऐसा करने के लिए कोशिश करूँगा। ठीक है, मतलब वही होता है, या आप हिंदी को ऐसे बोल लीजिए या ऐसे, लेकिन आम तौर पर जब हम बोलते हैं मैं ऐसा करने की कोशिश करूँगा, ठीक है, I will try to do so, मैं ऐसा करने की कोशिश करूँगा। वुड होता है बहुत ही पोलाइट, जब आप बहुत ज़्यादा पोलाइट होते हैं, बहुत ज़्यादा नरम दिल से किसी से पूछते हैं कि आप चाय लेना पसंद करेंगे, क्या आप कॉफ़ी पीना पसंद करेंगे, क्या आप ऐसा करना चाहेंगे। वुड होता है जहाँ हम बहुत नर्म हो जाते हैं। विल और वुड का एक ही मतलब होता है गा गे गी।
करना चाहेंगे या मैं ऐसा करूँगा। तो वुड होता है बहुत पोलाइट जब आप सेंटेंस बनाते हैं, किसी से पूछते हैं पोलाइटली बहुत नर्म तरीके से, विनम्र तरीके से, बहुत ज़्यादा दिल से पूछते हैं तो वहाँ वुड का यूज़ कीजिए। Would you like to do this क्या आप यह करना पसंद चाहेंगे? ठीक है, पसंद करेंगे। Of course I would like to do this ज़रूर मैं यह करना चाहूँगा। Of course I would like to do this of course I will I would like to do this अब वो भी बहुत ही पोलाइट आंसर दे रहा है। जब आपने उसे नर्म तरीके से पूछा है तो वो भी आपको बहुत ही ज़्यादा पोलाइट आंसर कर रहा है। Of course I would like to do this I will fall ill मैं बीमार पड़ जाऊँगा। जल्दी जल्दी देख लेते हैं। I will fall ill remind later मुझे फिर से याद दिलाना। रिमाइंड होता है याद दिलाना। रीमाइंड यानी कि रीमाइंड को हम याद रखेंगे। दोबारा से माइंड के अंदर डालना, ठीक है? दोबारा से माइंड के अंदर डालना। रिमाइंड लेटर या मुझे बाद में याद दिलाएँ। डोंट बी टू ग्रेट बहुत महान मत बनो। डोंट होता है जब हम किसी को रोकते हैं कोई काम करने के लिए। डोंट ऐसा मत करो, वैसा मत करो ज़्यादा महान मत बनो, ज़्यादा मत खाओ मत दौड़ो, डोंट गो, मत जाओ, डोंट डोंट कम, मत आओ, डोंट डोंट रन, मत दौड़ो, don't write, don't speak, don't listen. तो डोंट के बहुत सारे यूज़ हम कर सकते हैं, बहुत सारे सेंटेंसेस इससे बना सकते हैं, ठीक है। जब भी आप किसी को रोकना चाहें, ये नेगेटिव सेंटेंसेस होते हैं, तो डोंट बी टू ग्रेट, ऐसा मत करो, ठीक है, बहुत महान मत बनो, don't be too great. Don't be too smart, ज़्यादा होशियारी मत दिखाओ या ज़्यादा होशियार मत बनो, don't be too smart. He is self obsessed, obsessed ये वर्ड होता है obsessed. He is self obsessed, वह खुद गर्ज है, वह क्या है, खुद गर्ज है। I gave him a chair to sit on, मैंने उसे बैठने के लिए एक कुर्सी दी। मैंने क्या दी, I gave him, मैंने उसे दिया, ए चेयर, एक चेयर दी, टू सिट ऑन, बैठने के लिए, ठीक है। तो यहाँ देखिए के लिए आ रहा है, टू आ रहा है। I gave him, मैंने उसे दिया एक chair, I gave him a chair to sit on, बैठने के लिए, उस पर बैठने के लिए, ऑन आ गया, ठीक है।
You have spoken out my heart अब आउट को याद रखेंगे कि ये यहाँ क्यों लगा। You have spoken आपने बोल दिया, आपने बोल दिया स्पोक कर दिया स्पीक कर दिया, ठीक है? स्पीक होता है बोलना तो स्पोकन आप बोल चुके हैं वो बात, ठीक है? कह चुके हैं। You have spoken आपने बोल दी है, क्या बोल दिया है? आउट माई हार्ट मेरे दिल की बात को बाहर ले आए हैं आउट करना, ठीक है? मेरे दिल की बात बाहर आई और आपकी ज़ुबान से, मेरे दिल की अंदर की जो बात थी वो आपकी ज़ुबान से बाहर आ गई है तो आउट माई हार्ट ठीक है? मेरे दिल की बात बाहर आ गई है, आपकी ज़ुबान से निकल चुकी है, ठीक है? सिर्फ माइंड में बैठाने के लिए ऐसा बोल रही हूँ मैं कि ताकि आपको याद रहे। You have spoken out my heart आप बोल चुके हैं, ठीक है? आपने वो बात कह दी है। आउट माई हार्ट जो मेरे दिल के अंदर थी, आप उसे बाहर ले आए हैं out my heart. Don't mess with me मुझसे पंगा मत लो, मुझसे पंगा मत लो, ठीक है? मुझसे पंगा मत लो। मैस मैस को सिर्फ याद रखने के लिए हम याद रखेंगे मस्ती, कि मुझसे मस्ती मत करो या मुझसे पंगा मत लो। तो सिर्फ यही माइंड में बैठाने के लिए है ताकि आपको वोकेबलरी थोड़ी सी याद रहे। Don't mess with me अब इस यहाँ भी आप रोक रहे हैं सामने वाले को कि don't mess with me. Don't वहीं लगता है जहाँ आप किसी को कोई काम करने के लिए रोक रहे होते हैं। Don't mess with me कि मुझसे पंगा मत लो। मैस होता है मस्ती मत करो, ठीक है, मुझसे पंगा मत लो। तो देखिए कितना आसान था ना इसे मैस को याद करना, बस ऐसे थोड़ा सा जोड़ते रहिए कि हाँ मैस से बना मस्ती, ठीक है। Talking is easier than doing. Talking बहुत आसान है। टॉक होता है बात करना, तो टॉकिंग बहुत आसान है, बातें करते रहना बहुत आसान है। देन डूइंग करके दिखाने से, देन डूइंग, डू होता है करना, I N G लग गया लग गया है, ठीक है। Don't talking is easier than doing, कि टॉकिंग बहुत आसान है क्या करने से, करके दिखाने से। देन डूइंग कुछ भी करके दिखाने से बातें करना बहुत आसान होता है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, ठीक है। तो मिलते हैं, bye bye, love you all.